नमस्कार, स्वागत है आपका बिहारी नियूज में, मैं हूँ आपके साथ अभेविशाल दोस्तों बिहार हर मामले में अपना एक अलग ही पहचान रखता है क्यों तो बिहार में कई ऐसे जगह हैं जो पर्याटन के द्रिश्ची से बहुत ही रमनिया हैं लेकिन आज हम बात करेंगे ऐसे जगहों के बारे में जो छोटे तो हैं लेकिन यहां की बनी मिठाईयां पूरे भारत में अपने स्वाद के लिए एक अलग ही पहचान रखते हैं ये जगह अपनी मिठाईयों के कारण पूरे भारत में मसहूर हो गये हैं तो आईए बात करते हैं बिहार के 6 मसहूर मिठाईों के बारे में जिनके स्वाद ने लोगों को अपना दिवाना बना दिया है सबसे पहले बात करेंगे बाढ़ की लाई के बारे में दोस्तो बार की लाई न सिर बिहार में बलकी पूरे भारत में प्रसिद्ध है इस मिठाई का स्वाद अपने आप में एक अलग पहचान रखता है रामदाना, चीनी और मावे से बनी अलाई वाकई इतनी स्वादिश्ट होती है कि इसको खाने के बाद लोग इसका स्वाद जी छेना और चीनी से निर्मित इस खुर्मा को अगर आप एक बार खा लेंगे तो इसका स्वाद जिंदगी भर नहीं भूलेंगे अब हम बात करेंगे बकसर की पापड़ी के बारे में बकसर की पापड़ी अपने अनोखे स्वाद के लिए न सिर्फ बिहार में बलकि पूरे भारत भर में प्रसिद्ध है इस मिठाई को चीनी, घी और मैदा से त्यार किया जाता है या मिठाई भारत के किसी भी कोणे में आसानी से मिल जाती है इस मिठाई का स्वाद ऐसा होता है कि एक बार खाने के बाद कई दिनों तो कियाद रहता है गुजिया के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे या ठेट बिहारी मिठाई है गुजिया कई तरह से बनाय जाता है जैसे मावा भरी गुजिया, मावा इलाइची गुजिया इत्यादी इस मिठाई का स्वाद भी अपने आप में अलग पहचान रखता है इस मिठाई को पूरे भारत के लोग बहुत ही सौक से खाते हैं सिलाओ का खाजा भी अपने स्वाद के वज़े से पूरे भारत में मसहूर है गेहूं के आटा, चीनी और वनस्वती घीस से निर्मीत या मिठाई अपने अनोखे स्वाद के कारण खाने वाले को अपने स्वाद का दिवाना बना देता है अब हम बात करते हैं दलसींग सराई के रसकदम के बारे में समस्तिपुर जिला में एक छोटा सा कस्वा है जिसका नाम है दलसींग सराई यहां लगभग हर दुकानों में आपको सजी हुई मिल जाएगी रसकदम मिठाई इस मिठाई का स्वाद ऐसा होता है जो खाने वाले के दिलो दिमाग पर छा जाता है तो यह थे बिहार के च्छा मसहूर मिठाईयां जो भारत भर में अपने स्वाद के कारण अलग छाप छोड़े हैं पूरे भारत के लोग इन मिठाईयों को बहुत ही सौक से खाते हैं अगर आपने भी इन मिठाईयों का स्वाध चखा है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको इन मिठाईयों का स्वाध कैसा लगा तो आज के लिए बस इतना ही बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए बिहारी न्यूज धन्यवाद